Hello guys, welcome to Shweta classes YouTube channel and this is Shweta Tomar. कैसे हैं आप सब लोग? चलिए Mensuration का चैप्टर एक्सरसाइज 10.3 आज करेंगे। क्वेश्चन नंबर 1, 2, 3 एंड 4 आज हम कंप्लीट करेंगे। ठीक है, तो देखते हैं क्या है क्वेश्चन नंबर 1। क्वेश्चन नंबर 1 है find the area of the rectangles whose sides are. यानी मैंने आपको रेक्टेंगल का एरिया निकालना आया है, है ना। मैंने आपको बताया है कि अगर किसी भी रेक्टेंगल की लेंथ या ब्रेथ दी हुई हो तो हम एरिया कैसे फाउंड करते हैं, है ना। क्या है फॉर्मूला, बताओ जल्दी से क्या फॉर्मूला है। एकदम से एकदम कमेंट बॉक्स में कमेंट करो कि हाँ ये फॉर्मूला है। क्या लिखेंगे? Area of rectangle is equal to length into breadth. ठीक है, बस इतना सा फॉर्मूला है। और एरिया क्या होता है? एरिया मतलब होता है ये अंदर का पार्ट सारा, जितना कवर है। तो लेंथ कितनी है? सेंटीमीटर, ब्रेथ 4 सेंटीमीटर, क्या आ गया? सेंटीमीटर। ठीक है, ये आपका आंसर आ गया। क्या आपका आंसर आ गया? कंप्लीट है ये आंसर? बताओ जल्दी से, क्या ये आंसर कंप्लीट है? क्या मिस्टेक की है मैंने इसमें? जल्दी से सोच के बताओ कि मैंने कहाँ मिस्टेक की है। क्या मैंने मल्टीप्लाई रॉन्ग किया है या मैंने कोई चीज ऐसी है जो नहीं लिखी है? बताओ जल्दी से। कल मैंने आपको बताया था कि जब भी एरिया की यूनिट लिखेंगे हम, तो हम क्या लिखेंगे? सेंटीमीटर के साथ स्क्वायर जरूर लगाएंगे। बताया था ना मैंने? अगर आप स्क्वायर नहीं लगाओगे सेंटीमीटर के एरिया के साथ तो आपका हाफ मार्क डिडक्ट हो जाएगा। ठीक है, अगर 1 मार्क का क्वेश्चन होगा तो आपका हाफ मार्क डिडक्ट हो जाएगा। ध्यान रखना इस बात को। तो आपको बिल्कुल भी यूनिट नहीं भूलनी है। ठीक है, नेक्स्ट वाला देखो, area of rectangle is equal to वही एल इंटू बी। अब 12 मीटर एंड 21 मीटर। अगर आपको टेबल याद है तो आप एक बार में कर दोगे। 12 1 जा 12 आ गया, 12 2 जा 24 और ये 25। और क्या लिखेंगे यूनिट? मीटर साथ में स्क्वायर। ठीक है, क्लियर हो गई ना बात? ये हो गया आपका आंसर। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। 2 kilometre and 3 kilometre, area of rectangular, rectangular ही दे रखा है ना, रेक्टेंगल्स।
is equal to L into B, 2 into 3। अब बच्चे मुझे ये बताओ, ये जो हम यूनिट लिखते हैं इसमें हम स्क्वायर क्यों लगाते हैं? क्या आपने सोचा है कि भाई ये स्क्वायर कहाँ से आ जाता है? बताओ जल्दी से, क्या पता है किसी को? पता है तो कमेंट करो जल्दी से, जिस जिस को पता हो, और नहीं पता है तो मुझसे सुनो। देखो, जब भी हम नंबर्स का मल्टीप्लाई करते हैं तो क्या हम यूनिट्स का मल्टीप्लाई नहीं करते? करते हैं ना भाई। नंबर को नंबर से मल्टीप्लाई किया तो मैंने कर दिया 6, लेकिन क्या यूनिट को यूनिट से मल्टीप्लाई नहीं करोगे? जब आप किलोमीटर को किलोमीटर से मल्टीप्लाई करोगे, ठीक है, तो ऐसे ही लिखोगे। अब ये डिजिट में तो है नहीं जो चेंज हो जाएंगे, तो हम क्या करते हैं, इसका एक बार किलोमीटर लिखने के बाद हम इसको इस फॉर्म में लिख देते हैं। इसका मतलब क्या है, इस स्क्वायर का मतलब क्या है? इस स्क्वायर का मतलब है कि किलोमीटर को दो बार मल्टीप्लाई किया जाए ना। जैसे हम लिखते हैं ना यहाँ पर 2 का स्क्वायर, क्या मतलब होता है? 2 को 2 टाइम्स मल्टीप्लाई किया जाए। यहाँ पर भी सेम मतलब होता है कि जो यूनिट दी हुई है उसको उसी से एक और बार मल्टीप्लाई किया जाए। क्लियर हो गया ना कि हम अब स्क्वायर क्यों लगाते हैं? अब तो नहीं भूलोगे ना कि स्क्वायर लगाना है कि नहीं लगाना है। जब हम ऐड करते हैं तब हम स्क्वायर नहीं लगाते, क्योंकि वहां पर मल्टीप्लिकेशन नहीं होता, दुगनी नहीं होती कोई चीज़ है, तिगुनी नहीं होती कोई चीज़। लेकिन जब हम मल्टीप्लाई करते हैं तो वहां पर चीजें डबल भी होती हैं, ट्रिपल भी होती हैं, ठीक है ना, इसीलिए हम स्क्वायर। ठीक है, क्लियर है ना ये मामला? अब तो कोई गड़बड़ नहीं होगी किसी से भी। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, 2 मीटर इंटू 70 सेंटीमीटर। अब ये तो गड़बड़ हो जाएगी भाई, ये सेंटीमीटर है और ये मीटर है, तो क्या इसे मल्टीप्लाई कर सकते हैं? नहीं कर सकते। तो क्या करना होगा, या तो इसको मीटर में चेंज करो या इसको सेंटीमीटर में चेंज करो। तो हमारे लिए इजी ये रहेगा कि हम 2 मीटर को सेंटीमीटर में चेंज कर लें। ठीक है, सेंटीमीटर में चेंज हो गया। आप इसका मल्टीप्लिकेशन कर लीजिए, नंबर का नंबर से मल्टीप्लाई, 7 2 जा 14, जितने भी जीरो है लास्ट में। ठीक है, सही है आंसर? सही है क्या? नहीं है। क्यों सही नहीं है? क्यों नहीं है ये सही? क्योंकि मैंने यहाँ पर यूनिट तो लिखी ही नहीं ना, मैं यूनिट नहीं लिखूंगी तो मेरा आंसर हाफ होगा और हाफ ही मार्क्स मिलेगा फिर। अब ये मेरा आंसर कंप्लीट हो गया, अब मुझे फुल मार्क मिलेगा यहाँ। ठीक है, नेक्स्ट वाला बताओ कैसा लग रहा है आपको समझाना, मेरा समझ में आ रहा है ना? अच्छी लग रही है क्लास? अच्छी लग रही है तो लाइक करते रहो साथ साथ। जो जो आप लोग वीडियोस देख रहे हो या कभी भी देखते हो तो भाई पहले एक बार लाइक तो कर दिया करो। Find the areas of the squares whose sides are. अब स्क्वायर है, स्क्वायर का मतलब भी 10, ये भी 10, ये भी 10 और ये भी 10, इसीलिए एक ही साइड दी हुई है। फॉर्मूला क्या था? Area of square is equal to क्या है, साइड इंटू साइड या साइड का स्क्वायर, है ना? की बात है ना, साइड इंटू साइड लिख दो या साइड का स्क्वायर लिख दो, की बात है। फॉर्मूला लगा देते हैं, 10 into 10 is equal to 100 centimetre. ठीक है, इसी तरीके से area of square equal to side का स्क्वायर 14 इंटू 14। जल्दी से मल्टीप्लाई करो, बताओ देखते हैं कौन फास्ट करता है, मैं या आप। लीजिए मेरा आंसर तो आ गया, आप लोगों का क्या आंसर आया जल्दी बता दो मुझे। चलो कमेंट बॉक्स में कमेंट करो फटाफट से कि आप लोगों का क्या आंसर आया है। ठीक है, जब तक चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्या है अगला क्वेश्चन? अभी तो क्वेश्चन नंबर 2 ही चल रहा है हमारा, और हमें यहाँ पर भी स्क्वायर निकालना है, तो हम सीधे लिखते हैं, फॉर्मूला नहीं लिखते। 5 into 5 is equal to 25 metre. ठीक है, क्लियर हो गया। चलो तो अब अगर बिल्कुल समझ में आ रहा है तो आप लोगों को केवल एक काम करना है, क्या करना है, लाइक करना है, सब्सक्राइब करना है और शेयर फॉलो भी कर लेना है। ठीक है, ये टेलीग्राम का लिंक है, यहाँ पर आप मुझे ज्वाइन कर कर, यानी टेलीग्राम पर आप मुझे ज्वाइन क्वेरीज को पूछ सकते हो, जब भी आप पूछना चाहो आपको आंसर जरूर मिलेगा। ठीक है, फेसबुक पर भी आप फॉलो कर सकते हो। ये मेरा यूट्यूब का लोगो है, यूट्यूब पर shwetaclasses के साथ मैं ये लोगो आपको नजर आएगा, जहाँ भी आप मुझे फॉलो कर सकते हो, सब्सक्राइब कर सकते हो। ठीक है, तो लाइक और सब्सक्राइब करने में तो कंजूसी मत करो, कम से कम कोई चार्ज नहीं लगता इसका, और मैं भी आपको फ्री ऑफ कॉस्ट क्लासेस दे रही हूँ, कोई चार्ज मैं आपको नहीं।
फटाफट से लाइक कर लो, और जिन लोगों ने अभी भी सब्सक्राइब नहीं किया वो अब तो कर दो कम से कम, जल्दी से फटाफट शेयर कर लो अपने दोस्तों के साथ। और हाँ, एक इन्फॉर्मेशन कि जो क्लास आपको मिलती है वो 1:30 PM पर मिलती है डेली, और एज it is मिलती रहेगी जब तक कि आपका सिलेबस फिनिश नहीं हो जाता, ठीक है। और प्लेलिस्ट में जाकर आप सारी प्रीवियस क्लासेस को देख सकते हो, वन बाय वन सारे चैप्टर्स कराए हैं और ईच एंड एवरी क्वेश्चन भी कराया है, कोई भी क्वेश्चन छोड़ा नहीं है, ठीक है ना। क्वेश्चन नंबर 3 है the length and breadth of 3 rectangles, यानी तीन रेक्टेंगल है, एक ये है, ये है और एक आगे क्या कह रहा है, which one has the largest area, किसका एरिया बड़ा है, and which one has the smallest area, किसका एरिया। तो एरिया निकाल लेते हैं, डायरेक्ट निकाल लें क्या, फॉर्मूला याद हो गया सबको, A is equal to L into B, क्यों, ठीक है, 9 into 6 54 metre square, 17 into 3 51 metre square, और थर्ड वाले का 4 into 14, 14 4 जा 56 मीटर स्क्वायर। तो इसका एरिया बड़ा है तो ये 56 है, 54 है, 51। तो बोलेंगे rectangle A has larger area and rectangle B has smaller area, ठीक है ना। हो गई, इजी चैप्टर है, बिल्कुल इजी, कुछ नहीं करना है, मल्टीप्लिकेशन करके और स्क्वायर लगाकर आंसर लिखना। ये आज का टॉपिक का लास्ट क्वेश्चन है, ध्यान से देखो। Area of rectangular garden 3 metre long is 300 square metre. ध्यान से क्वेश्चन को पढ़ना है कि क्वेश्चन क्या कह रहा है, क्या हमसे पूछा गया है। क्वेश्चन में पूछा गया है कि एरिया, एक रेक्टेंगुलर गार्डन का एरिया, देखो अगर वैसे भी ना समझ में आए कि क्या दिया हुआ है तो यहाँ देखना ये क्या लिखा हुआ है, स्क्वायर मीटर। और स्क्वायर हम कब लगाते हैं, जब हम एरिया निकाल लेते हैं, आंसर में ही तो स्क्वायर लगाते हैं। इसका मतलब यहाँ पर हमें एरिया ऑलरेडी गिवन है।
ठीक है, समझ में आ गई ये बात कि अगर आपको स्टेटमेंट भी नहीं समझ में आ रही कि क्या लिख रहा है, तो आप क्या देखोगे, आप उसकी यूनिट चेक करोगे। यूनिट में कहीं पर भी स्क्वायर लिखा हुआ है, स्क्वायर लगा हुआ है, यानी इसकी जगह अगर ऐसे लिखा हुआ होता तो आपको पता चलता कि ये एरिया दिया हुआ है। ठीक है, अब हम क्या करेंगे, हमें फॉर्मूला मालूम है रेक्टेंगुलर फील्ड का, area of rectangular field equal to L into B। अब ये क्या दिया हुआ है, एरिया दिया हुआ है, तो आप इसे एरिया की प्लेस पे लिख लो। ये क्या हुआ है, ये क्या दिया हुआ है, लॉन्ग मतलब लेंथ दी हुई है, तो आप इसे लेंथ की प्लेस पर लिख लो। ब्रेथ दिया हुआ है क्या, नहीं दिया हुआ, ब्रेथ की जगह पर भी लिख दो। ठीक है, अब नेक्स्ट स्टेप क्या करनी है हमें, नेक्स्ट स्टेप हमें ये करनी है कि जो 50 है, देखो 50 और बी के बीच में क्या साइन है, मल्टीप्लिकेशन, तो ये दूसरी साइड जाएगा तो डिवीजन में, ऑब्वियसली डिवीजन में ही चेंज होगा, है ना। मैंने बताया ना आपको कि जब भी is equal to के राइट हैंड साइड या लेफ्ट हैंड साइड कोई साइन जाता है तो वो अपोजिट हो जाता है, प्लस माइनस हो जाएगा, माइनस प्लस हो जाएगा, मल्टीप्लिकेशन डिवीजन हो जाएगा, डिवीजन मल्टीप्लिकेशन हो जाएगा। लेकिन गलती से भी ये मत करना कि प्लस को तो चेंज कर दिया डिवाइड में और माइनस माइनस को चेंज कर दिया मल्टीप्लिकेशन, ये तो बिल्कुल रॉन्ग हो जाएगा। प्लस माइनस में चेंज होगा, माइनस प्लस में चेंज होगा, डिवीजन मल्टीप्लिकेशन में और मल्टीप्लिकेशन डिवीजन में ही चेंज होगा। ठीक है, ये वाला सीक्वेंस आप जरूर याद रखना, कभी गड़बड़ कर दो कि प्लस की जगह आप लगा दो डिवाइड और माइनस की जगह लगा दो मल्टीप्लिकेशन, तो आंसर कहीं से कहीं तक निकला ही नहीं है। अब यहाँ देखो 300 divided by 50 is equal to B को हमने दिया। अब जीरो है लास्ट में, यहाँ पर भी है, यहाँ पर भी है, काट दो, हमारा डिवीजन छोटा हो जाएगा। 5 नीचे बचा और 30 ऊपर बचा। अब हम क्या करेंगे, अब हम ये करेंगे कि 5 से 30 को डिवाइड कर देंगे, 5 6 जा 30। बी क्या निकल कर आ गया, और जल्दी से क्या निकल कर आ गया, बी निकल कर आ गया 6 मीटर, यानी ब्रेथ कितनी हो गई, बोलो जल्दी से, ब्रेथ कितनी हो गई, ब्रेथ आपकी निकल कर आ गई 6 मीटर। ठीक है ना। कैसी लग रही है बताओ क्लासेस आपको कैसी लग रही है, पसंद आ रही है, कंसेप्ट पसंद आ रहा है, समझाने का तरीका पसंद आ रहा है, है ना, पसंद आ रहा है ना, तो फिर देर करना नहीं है बिल्कुल भी। कमेंट करके तो मुझे ये बताना है कि मेरी कौन सी चीज़ आप लाइक करते हो और कौन सी चीज़ को अनलाइक करते हो या डिसलाइक करते हो। ठीक है, और अपने दोस्तों के साथ लाइक शेयर करने में बिल्कुल कंजूसी नहीं करनी। जो लोग आज फर्स्ट टाइम देख रहे हैं वो लोग सब्सक्राइब करेंगे, ठीक है, वो लोग सब्सक्राइब कर लेंगे और बेल आइकन पर भी प्रेस कर लेंगे, डेली आने वाले तो मिल जाए। आज की क्लास में केवल इतना ही कराएंगे, कल फिर मिलेंगे नेक्स्ट 4 क्वेश्चंस के साथ। तब तक घर पर रहिए, ठीक से रहिए और वीडियोस को देखते रहिए। चलिए बाय बाय।